नमस्ते मित्रों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Tech DIY चैनल पे। और आज के सेशन में हम पिछले सेशन का ही रिमेनिंग पार्ट कवर करेंगे। हाँ, उससे पहले 300 सब्सक्रिप्शंस के लिए धन्यवाद। shortcuts आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिले, मिल जाएंगे और, अ, आइडिया के अंदर ही हम आपको स्क्रीन में भी, अ, टिकर्स में मिल जाएंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और Mapstruct के रिमेनिंग फीचर्स को कवर करने के लिए वीडियो को कंटिन्यू वॉच करें। तो आज के सेशन में हम देखेंगे ये चैप्टर्स रहेंगे। पहला Introduction, फिर Mapping with different field names, फिर उसके बाद with different data type, with with default expression, और फिर उसके बाद कुछ और रिमेनिंग फीचर्स होंगे जो हम इसमें डिस्कस करेंगे। और हमें हमारे साथ अभी तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आशा है आप आगे भी हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे। चलिए पहले सेशन की त-, पहले चैप्टर की तरफ चलते हैं जो कि Mapping field, Mapping fields with different names. तो अभी क्या करेंगे, पहले अगर आपको याद होगा तो पिछले सेशन में हमने हमारा जो डॉम और DTO दोनों क्लासेस में जो फील्ड नेम थे वो एग्जैक्टली सेम थे। इस सेशन में हम क्या करेंगे कि अगर हम हमारे डिफरेंट नेम्स रहे तो हम उसको कैसे हैंडल करेंगे, वही हम इधर देखने जा रहे हैं। तो चीज़ों को सिंपल रखने के लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे जो टू फील्ड्स है, अ, उनको कार DTO में आईडी और ब्रांड को हम, अ, उनका नाम हम चेंज कर देंगे, अ, यहाँ पे। तो उनका नाम जब हमने चेंज किया तो हमको इस तरह से Mapping में ऐड करना पड़ेगा, एट Mapping से ऐड करनी पड़ेगी और एट Mapping में हमको बताना पड़ेगा कि सोर्स क्या था और, अ, टारगेट क्या था। तो ये सोर्स और टारगेट जो है ये बेसिकली फील्ड नेम्स हैं जो हमने अपने DTO और डॉम में दिए हुए हैं। ठीक है, कि सोर्स अगर आईडी है तो हमको अज्यूम करना है कि, अ, DTO में उसका सो, उसका जो फील्ड नेम है वो कार आईडी है। इसी तरह से ब्रांड है तो वो जाके मैप हो रहा है कार ब्रांड में। तो ये मैनुअल Mapping हम यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पे कर रहे हैं और हमने अपना नया मैपर इंटरफेस लिखा है जो इसी नाम से है और आपको सोर्स में मिल जाएगा। अ, मैं लिंक शेयर करूँगा उसमें। तो चलिए, अभी हमने, आ, हाँ, अभी हमने हमारे टेस्ट्स को ट्वीक किया है, मतलब उसको चेंज किया है ताकि हम, अ, जो नए, अ, सेटिंग्स जो है वो प्रॉपर करी है, क्योंकि पिछली बार अलग था और इस बार चेंज जो हुआ उसके बाद हमने फिर इसको रन किया है। तो ये सिंपल था, यहाँ पे सिंपली हमने एनोटेशंस ऐड की है अपने इंटरफेस में, जो दोनों मेथड्स थे उसके उनके अंदर एट Mapping एनोटेशंस ऐड की है और ये हमारा जनरेटेड क्लास है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेट सेट ब्रांड में हम कार ब्रांड फील्ड फील्ड सेट कर रहे हैं और आईडी में हम कार आईडी फील्ड सेट कर रहे हैं। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यही फर्स्ट फर्स्ट फीचर था। ठीक है, लास्ट टाइम हमने देखा था कि जब सब कुछ सेम है, field names दोनों सोर्स और डेस्टिनेशन में सेम है, तो हमें कुछ नहीं करना था। अभी जिन जिन फील्ड्स में स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स है वो हम इस तरह से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो वही हम देख रहे हैं। आ, तो अभी हमने उसको रन किया था और वो देखा था। हाँ, जब मैंने इसको रन किया था तो इनिशियली मेरे को कुछ इश्यूज़ आए थे, तो उन इश्यूज़ के लिए मैंने ये लिंक फॉलो किया था। ये एक्चुअली लॉम्बॉक और Mapstruct अगर हम यूज़ करते हैं तो Mapstruct प्रोसेसर है, जब वो build M V N clean install हम करते हैं तो बिल्ड के टाइम में अगर प्रॉपर कॉन्फ़िगरेशन नहीं है तो इश्यूज़ आते हैं, तो वही हम वहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है, अभी जो नेक्स्ट चैप्टर है उसमें हम करने वाले हैं जब डिफरेंट टाइप्स हो, अगर डेटा टाइप भी अगर अलग है तो उसको अपन को कैसे हैंडल करना है वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ठीक है, तो एक जगह हम स्ट्रिंग लेंगे, जैसा इस ट्यूटोरियल में भी दिया हुआ है, इनने एम्प्लॉय स्टार्ट डेट दिया है, हम कार लॉन्च डेट देंगे। ठीक है, तो कार लॉन्च डेट डॉम में हम उसको स्ट्रिंग रखेंगे और DTO में हम उसको डेट टाइप का ले लेंगे, util date, Java util date type का ले लेंगे और फिर देखेंगे कि इसको हैंडल कैसे करना है, इस तरह के कन्वर्जन्स कैसे किए जाएं, तो वो हम यहाँ पे आ, देखेंगे। ठीक है, और सिंप्लिसिटी के लिए मैं यहाँ पे नाम जो है दोनों में ही, दोनों ही जगह सेम ही field name दे रहा हूँ, यानी कि DTO में भी लॉन्च डेट, लॉन्च DT ही दे रहा हूँ और डॉम में भी लॉन्च डी टी ही दे रहा हूँ। तो हम एक नया फील्ड यहाँ पे दोनों जगह ऐड कर रहे हैं। ठीक है, तो कार DTO में हमने ऐड किया स्ट्रिंग टाइप का लास्ट डेट which is, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो मैं जहाँ मैप होगा वो हम यहाँ पे दे रहे हैं as as a type of date.
जावा यूटिल डेट टाइप का। ओके, तो सॉरी डॉम में हम डेट दे रहे हैं और DTO में हम स्ट्रिंग का दे रहे हैं। तो ये कन्वर्जन आप अपने सिनेरियो के हिसाब से कर सकते हैं। तो ठीक है, अभी हम ये कंसिडर कर रहे हैं, इस तरह से हम उसको Mapping करेंगे। और अभी हमको उसकी स्पेसिफिक्स ऐड यहाँ ऐड करने पड़ेंगे, तो क्योंकि दोनों जगह सेम ही है तो हमको दोनों जगह लॉन्च डीटी जो फील्ड का नाम है वो दोनों जगह हमको सोर्स और टारगेट दोनों में देना पड़ेगा। ठीक है, और उनका टाइप कैसे डिफर कर रहा है वो उसको कैसे स्पेसिफिकली हैंडल करना है वो हम इसमें आगे दिखाएंगे। तो उसके लिए हम सोर्स और टारगेट के बाद एक और एनोटेशन फील्ड ऐड करेंगे जो ये सजेस्ट करता है डेट फॉर्मेट के लिए। ठीक है, डेट फॉर्मेट में हम बता रहे हैं कि फिर ठीक है भाई, अगर डेट है तो डेट कॉमन क्या फॉर्मेट दोनों सोर्स और डेस्टिनेशन में रखना है वो हम उसको यहाँ पे बता देंगे। <clears throat> और Mapstruct लाइब्रेरी है वो उसको उसके हिसाब से पार्सिंग वगैरह करके Generate करके देगी फाइनल कोड को। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमको एक्चुअल में करना रहता, हमको यहाँ पे सिर्फ सिर्फ फॉर्मेट बताना पड़ रहा है कि हमको डेट किस फॉर्मेट में चाहिए, और Mapstruct लाइब्रेरी उसको कन्वर्जन का काम भी, टाइप कन्वर्जन का काम भी करके देगी। ठीक है, तो ये एक और बेनिफिट है Mapstruct लाइब्रेरी का। तो अभी हम ये डेट फॉर्मेट ले रहे हैं D D M M Y Y Y Y H H M M S S, और तो इस तरह से हमारा अब देखेंगे जनरेटेड क्लास है। अभी हम टेस्ट को भी, टेस्ट केसेस में भी अपडेट करेंगे ये नया जो भी हमने चेंज किया है इसको ऐड करने के लिए। तो अभी हम एक्सपेक्टेड के लिए दे रहे हैं कि यहाँ पे एक्सपेक्टेड वैल्यू जो है वो किस फॉर्मेट में होनी चाहिए, तो वो हमारा सेम जो हमने Mapstruct में Mapstruct वाला जो इम्प्लीमेंटेशन इंटरफेस है उसमें जो दिया है वो सेम फॉर्मेट हम यहाँ पे दे देंगे, ताकि हमारा जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट है असर्शन का वहाँ पे हम इसको इस टाइप को चेक करेंगे कि एक्सपेक्टेड और actual are coming as same और नॉट. तो उसके लिए हमने ये सिंपल डेट फॉर्मेट यहाँ ऐड किया है। और अभी डॉम में हम एक सिंपल सेट डेट करेंगे, मतलब लॉन्च डेट को यहाँ सेट करेंगे। आ, तो सिंपली हम अभी न्यू डेट करके उसको सेट कर लेते हैं क्योंकि ये यूटिल डेट टाइप का है। ठीक है, हाँ, जब हम यहाँ पे कोई डेट स्पेसिफिक डेट पास नहीं करते तो न्यू डेट करने पे ये हमारा जो करंट टाइम है उसको ले लेता है और उसकी और उसको असाइन कर देता है, इस लॉन्च डेट में उसको असाइन कर देगा। ठीक है, अभी हमको असर्शन लिखना पड़ेगा, तो वही असर्शन हम लिख रहे हैं यहाँ पे।
डॉट गेट लॉन्च डेट करके, ठीक है। तो car DOM format dot parse, यहाँ पे डेट को पार्स करना है तो वो फॉर्मेट डॉट जो हमारा सिंपल डेट फॉर्मेट था उसका ऑब्जेक्ट लिया और उसमें डॉट पार्स के अंदर हम इस तरह से अपना car DOM get launch date उसको पास करेंगे और देखेंगे। अच्छा, कार डॉम जो है गेट लॉन्च डेट, ये डेट यूटिल टाइप का है और यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि वो स्ट्रिंग टाइप का हो, तो वही हम यहाँ पे करने जाएंगे। इसको स्ट्रिंग दे के देखते हैं क्या ऑप्शंस दे रहा है आईडीई हमको, तो उसके अकॉर्डिंगली करके देखते हैं। एक सजेशन ये भी था string, string dot value of, तो वो डेट को पहले वैल्यू ऑफ करके उसमें कन्वर्ट कर रहा है, या फिर हम डॉट टू स्ट्रिंग करके भी कर सकते हैं, देखते हैं। आ, अभी जैसे वो एरर जो आ रहा था कंपाइलेशन एरर, वो तो ठीक हो गया है। अब आगे देखते हैं क्या करना है। तो इस तरह से हमने एक्सपेक्टेड और एक्चुअल्स यहाँ पे पास किए हैं इस असर्शन में, और सिमिलर वे में हम नीचे D T O to DOM का कन्वर्जन जो करेंगे उसको भी आ, कर देंगे, उसको भी इम्प्लीमेंट करेंगे। ये हो गया। अभी हमको यहाँ पे car D T O dot set, ऊपर हमने डॉम डॉट सेट किया था लॉन्च डेट, यहाँ पे D T O dot launch set करेंगे। और हाँ, क्योंकि ये जो फॉर्मेट है ये मल्टीपल टाइम्स यूज़ हो रहा है और हर बार अलग-अलग फॉर्मेट देने से अच्छा है, एक ही फॉर्मेट को अलग-अलग जगह डिफाइन करने से अच्छा है कि इसको हम कांस्टेंट बना के, क्लास लेवल कांस्टेंट बना के यूज़ कर लें। तो वही हम यहाँ करने जा रहे हैं। तो ये हमारा एक क्लास लेवल कांस्टेंट बन जाएगा रिफैक्टर करके, और ये हमने बना लिया। ठीक है, अभी ये कांस्टेंट हमने बना लिया और जहाँ कहीं भी चाहिए तो उसको इस इस टेस्ट क्लास के लिए कांस्टेंट बनाया, तो इसमें जहाँ कहीं भी चाहिए वो हम इसको रेफ़र कर लेंगे, इसका यूज़ कर लेंगे। ठीक है, अभी नीचे आएंगे। ओके, जो दूसरा हमारा टेस्ट केस है उसमें भी हमको ये टेस्ट और इसका असर्शन ऐड करना है, तो वो ऐड करते हैं हम लोग। आ, तो D T O dot set, again D T O के अंदर जो लॉन्च डेट है वो स्ट्रिंग टाइप का है, तो हम इसमें एक रैंडम आज की ही तारीख जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तभी की तारीख हम यहाँ पे ले लेते हैं और उसको सेट कर देते हैं जो फॉर्मेट हमको चाहिए उसमें। तो वही हम करने जा रहे हैं। ये हमने किया यहाँ पे सेट, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग सिंपल डेट फॉर्मेट भी हमको पास करना पड़ेगा। तो सेम जैसा हमने ऊपर किया था वैसे ही हम फॉर्मेट यहाँ पे Generate करके और नीचे उसको पार्सिंग को कॉल कर लेंगे एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्ट के लिए।
तो यहाँ पे हम कर लेंगे फॉर्मेट डॉट पार्स, और क्योंकि DTO हमारा ऑलरेडी स्ट्रिंग टाइप का ही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। इसको हम लॉन्च डेट कर लेंगे और इसका कंपैरिजन जो है दोनों सेम टाइप के होने चाहिए, तो उस, वो हमको ध्यान रखना पड़ेगा, तो वो हम करते हैं आगे। और कार डॉम डॉम जो है वो डेट टाइप का है तो उसको टू स्ट्रिंग करके हमको चेक कराना पड़ेगा, तो वही टू स्ट्रिंग हम यहाँ पे कर रहे हैं। और ऊपर पार्सिंग में क्या एरर आ रही है वो देखते हैं। ओके, पार्स जो है ये हमको, इसमें हमको थ्रोज एक्सेप्शन ऐड करना पड़ेगा, तो वो हमने ऐड किया है अभी, ठीक है। तो वो यहाँ पे ऐड हो गया है, अपने मेथड सिग्नेचर को अपडेट कर लिया था हमने। M V N clean install run किया है, तो हमारा जो इम्प्लीमेंटेशन क्लास है, इम्प्लीमेंटेशन क्लास Generate होगी टारगेट में, ठीक है। मैपर इम्प्लीमेंटेशन क्लास जो है अगर सब कुछ सही रहा तो वो टारगेट में Generate हो जाएगी, और जो कोड हमने बोला है इसको करने को अपने इंटरफेस में, Mapping इंटरफेस में, वो कोड हमको मिल जाएगा टारगेट फोल्डर के अंदर। टारगेट में एनोटेशंस में हमको ये इम्प्लीमेंटेशन क्लास मिल जाएगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ वो कहाँ मिलेगी, ठीक है। एक बार इसको रन करके भी दिखा देता हूँ। <clears throat> तो इस टेस्ट क्लास को रन करेंगे हम, ठीक है। आ, देखते हैं हमारे टेस्ट फेल हुए हैं। <laughs> दोनों टेस्ट फेल हुए हैं। और ये एरर क्या है, ये एरर कह रही है कि आईडी जो है वो नल जा रहा है या तो, बट आईडी हम लोगों ने सेट नहीं किया है आई थिंक। हाँ, तो मैपिंग्स तो प्रॉपर है, Mapping डिफाइन की है, Mapping इंटरफेस में मैपिंग्स डिफाइन की हुई है। देखते हैं इसको कैसे रिजॉल्व करना है। तो पहले जाते हैं इस क्लास में जो कन्वर्टर टेस्ट क्लास थी, और सब कुछ सही ही लग रहा है। तो देखते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ आ रही है। ओके, एक बार हम कन्वर्टर क्लास में फिर से चलते हैं और टारगेट में जो Generate हुआ है उसको भी देख लेते हैं। अच्छा, Generate ने, ओके, एक बार फिर से इसको बिल्ड करके देखते हैं कि बिल्ड प्रॉपरली बिल्ड प्रॉपर हुआ था, पहले भी हमने देखा था बिल्ड सक्सेस हुआ था, और बिल्ड सक्सेस होने पे हमारा जो मैपर का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो Generate होना चाहिए। तो अभी हमने देखा बिल्ड तो सक्सेस हुआ है, अब देखते हैं मैपर का इम्प्लीमेंटेशन कैसा जा रहा है। हम्म, ठीक है, तो ये तो ठीक ही लग रहा है यहाँ पे। अभी हम जाके टारगेट में देखते हैं कि क्या Generate क्या हुआ है। रीलोड करके, डिस्क से रीलोड करके भी देखा है, तो अभी ये हमारे पास आया है और इसमें हम देख पा रहे हैं कि ठीक है, इसने डेट फॉर्मेट लिया है। इसने लॉन्च डेट के लिए आप लाइन नंबर 24 टू 26 के अंदर देख सकते हैं कि अगर लॉन्च डेट नल नहीं है तो उसको ये फॉर्मेट डॉट पार्स वाला काम ये सारा यहाँ पे कर दे रहा है। ठीक है, सिंपल डेट फॉर्मेट को यूज़ करते हुए तो वो यहाँ पे इसने किया है। तो फिर टेस्ट केस फेल क्यों हो रहा है हम देखेंगे इसको। टेस्ट केस फेल हो रहा है और ये कह रहा है कि प्रॉपर्टी इसको नहीं मिल रही है या फिर उसकी वैल्यू नल है क्या। ये एरर आई थिंक हमको uh, लग, मुझे लगता है कि ये लॉम्बॉक और Mapstruct में जो सिंकिंग है वो प्रॉपरली नहीं हो पा रही है, तो उस वजह से ऐसा हो रहा है। तो लास्ट टाइम भी हमने देखा था कि हमने एनोटेशन प्रोसेसर पाथ में आ, आ, पाथ को हमने वेरीफाई किया था, री री वेरीफाई किया था एज़ पर द लिंक जो ट्यूटोरियल में दिया हुआ है उस हिसाब से, तो वो चलने लगा था। इसको भी फिर से एक बार चेक करते हैं कि क्या वही अभी लग रहा है कि वही होना चाहिए, फिर और कंफर्म करते हैं एक बार। ठीक है, ये नल कह रहा है तो एक बार हम मैनुअली आईडी यहाँ से पास करा के देखते हैं, दोनों ही केसेस में सेट करा के देखते हैं। ठीक है, तो दोनों में वन वन हमने पास किया है, तो आइडियली अब ये चलना चाहिए, बट नहीं, ये सेम प्रॉब्लम अभी भी आया है। आ, पूरे दोनों टेस्ट केसेस में ये सेम प्रॉब्लम आ रहा है क्या? हाँ, ये प्रॉब्लम दोनों जगह आया है। और इसको सॉल्व करने के लिए हम फिर से स्टैक ओवरफ्लो का जो एग्जांपल है, आई थिंक वहीं पे कुछ हम शायद आ, पूरा नहीं कर रहे होंगे, वर्जन वगैरह को का कुछ मिसमैच होगा, देखते हैं उसको भी।
हाँ एक और चीज़ हम दोनों तरह से कर सकते हैं। हम चाहे तो मैपिंग्स एनोटेशन के अंदर बाकी की सारी एनोटेशंस ऐड कर सकते हैं, फील्ड एनोटेशंस ऐड कर सकते हैं, या फिर हम डायरेक्ट इस तरह से भी दे सकते हैं। तो ये भी ट्राई करके देख लेते हैं एक बार, क्या पता मैपिंग्स, मुझे इनिशियली लगा था कि शायद हमने सीधे मैपिंग्स दिया है तो मैपिंग एनोटेशन दिया है तो तो इसलिए मैंने उसको ट्राई करने के लिए मैंने एरे वाली जो एनोटेशन है मैपिंग्स उसके अंदर भी इसको डाल के देख लिया। तो अभी हमने उसके अंदर मूव किया है सारा कुछ, सारी फील्ड एनोटेशंस। तो देखते हैं, मुझे नहीं लगता इस कि इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ने वाला है, तो भी एक बार रन करके देख लेते हैं। तो M V N clean install run करेंगे, आ, सब कुछ ठीक रहा तो बिल्ड प्रॉपर होगा। तो बिल्ड तो आई थिंक देखते हैं बिल्ड प्रॉपर होता है नहीं होता है क्या है। तो, तो दोस्तों आपको हमारे हिंदी वर्जन कैसे लग रहे हैं हमें अपने सुझाव अवश्य दें, क्योंकि आपके सुझाव हमें हमारे लिए एक तरह से दवाई का काम करते हैं। वो हमें ऊर्जा ऊर्जा देते हैं और अधिक प्रोत्साहन देते हैं अच्छा काम करने के लिए। तो अगर आपको हमारा हिंदी वर्जन अच्छे लग रहे हैं तो हम इसमें और अच्छा करने की कोशिश करेंगे, और क्या अच्छा होना चाहिए वो आप अपने सुझाव भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, कि आपके सुझाव हमारे लिए ऊर्जा स्रोत होते हैं। तो अभी हम उसको देखते हैं, फिर से रीरन करके देखते हैं कन्वर्टर टेस्ट को कि ये कितना कारगर हुआ है जो हमने चेंजेस किए हैं उसकी वजह से, या नहीं हुआ है। तो देखते हैं, अभी हमने टेस्ट केसेस रन किए हैं। ओके, तो अभी हमारे सारे जो असर्शंस हैं सारे असर्शंस फेल हो रहे हैं। ठीक है, देखते हैं, आ, कुछ प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन भी ज़रूरी मिलेगा। जबकि स्ट्रेंज बात यह है कि हमारा जो इम्प्लीमेंटेशन क्लास है वो प्रॉपरली Generate हुई है, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आया है। तो ये भी हम देखेंगे। तो मुझे लगता है कि कोड प्रॉपरली Generate हुआ है, बट क्योंकि गेटर सेटर्स एक्सपेक्ट करता है अपना जो Mapstruct प्रोसेसर है वो गेटर सेटर्स एक्सपेक्ट करता है, और वो गेटर सेटर्स उसको करके देता है कौन, लॉम्बोक प्रोसेसर।
ठीक है, तो जो भी एनोटेशंस हमने दी है उसकी बाइंडिंग प्रॉपर अगर नहीं होगी तो ये इस तरह के इश्यूज मुझे लगता है कि वहाँ से आ रहे हैं। ठीक है, तो अब अब वो भी ट्राई कर लेते हैं pom dot X M L में जाके। तो यहाँ पे ऑर्डर वेरीफाई कर लेते हैं इधर से, स्टैक ओवरफ्लो क्या सजेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल आंसर जो है, एक्सेप्टेड आंसर है वो ये वाला है, और इसमें ये बोल रहा है कि हमको वर्जन जो है लॉम्बॉक का 1.18.16 एंड अबव को ये सपोर्ट करता है। ओके, हमने 1.18.4 लिया है। ठीक है, तो एक ये ये करेक्शन हमको करना होगा यहाँ पे, तो इसको 18.4 से 16 किया हमने। और दूसरा जो लॉजिकल फ्लो है, ठीक है, लॉजिकल फ्लो इस तरह से होगा कि सबसे पहले हमारा लॉम्बॉक प्रोसेसर काम करना चाहिए। ठीक है, लॉम्बॉक प्रोसेसर अपनी पोजो क्लास की जो बॉयलर प्लेट कोड है उसको ऐड करेगा। उसके बाद लॉम्बॉक प्रोसेसर जब कंप्लीट हो जाएगा तो लॉम्बॉक Mapstruct बाइंडिंग का जो डिपेंडेंसी है वो आ, काम करेगा और आ, जो जनरेटेड पोजोज है उनको Mapstruct में बाइंड करेगा। और जब ये हो जाएगा उसके बाद ही Mapstruct का जो मैपर है वो काम करना चाहिए, यानी उसके बाद ही वो आना चाहिए। तो लॉजिकल फ्लो इस तरह से ही होना चाहिए कि number one generate the Lombok code, number two bind the Lombok code with Mapstruct, and number three then only our implementer uh, processor Mapstruct processor should run. तो वो तीन चीज़ें इसी ऑर्डर में होनी चाहिए। तो ऑर्डर अभी हमने करेक्ट किया है। करेक्ट करने के बाद हमने प्रोजेक्ट को मेवन रीबिल्ड किया, मतलब मेवन को री इम्पोर्ट किया है, रीलोड किया है बेसिकली। तो अपना M2 जो है वो अभी रिफ़्रेश हो गया विद नए वर्जन के साथ। और अब हम उसको कन्वर्टर टेस्ट को फिर से जाके रन करके देखते हैं। अगर सब कुछ सही रहा तो ये जो दोनों टेस्ट केसेस हैं ये अपने को पॉजिटिव रिजल्ट्स देंगे। Okay, one negative, I mean one red and one green आया। तो वन रेड जो आया वो भी अब की बार वो नल वाला जो आ, अपने को पहले एरर आ रहा था वो नहीं आया। तो आई थिंक आई थिंक क्या मतलब अब तो श्योर है कि हमारा जो जो डिपेंडेंसीज थी पॉम में जो प्रॉब्लम्स थी उस वजह से ये वो हो रहा था। ठीक है, अभी इसको करेक्ट करते हैं। करेक्ट करने में हम देखते हैं कि कहाँ प्रॉब्लम आ रहा है। इससे मैच करा के देखते हैं जो एग्जाम्पल ट्यूटोरियल में दिया हुआ है उससे मैप करा के देख मैच करा के देखते हैं। उनके जो टेस्ट केसेस थे सेम वही हमने फॉलो किए यहाँ पे। उनके वहाँ पे बस क्लास का नाम एंटिटी और DTO था, हमारे यहाँ डॉम और DTO है, तो उससे तो कोई प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। तो वही हम देखते हैं। असर्शंस तो ठीक दिख रहे हैं।
डेट फॉर्मेट भी यहाँ पे ठीक है। और हाँ यहाँ पे ये ऐसा है जो डेट फॉर्मेट है दोनों जगह सेम है और पूरे अक्रॉस एप्लीकेशन हमने वही यूज़ किया है सब जगह। और यहाँ पे सेम है। ये एरर भी हमको डेट, अच्छा एरर हमको जब हम न्यू डेट कर रहे हैं उस टाइम पे सिस्टम का जो फॉर्मेट है वो उस तरह से है, Saturday Sunday and then date, फिर उसका मंथ, और तो वो वो फॉर्मेट नहीं है जो हम एक्चुअल में वहाँ पे पार्सिंग में काम में ले रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं उसको इस, उसको यहाँ कैसे हैंडल किया जाता है। ओके, तो यही फॉर्मेट हमारा जो न्यू डेट आ रही है उसका भी यही फॉर्मेट होना चाहिए, यही फॉर्मेट वहाँ पे सेट होना चाहिए। ओके, मतलब जो हमारा एक्सपेक्टेड रिजल्ट हम दे रहे हैं उसको हमको करेक्टली फॉर्म पर करेक्टली बनाना पड़ेगा। अभी जो हम बना रहे हैं फॉर्मेट डॉट पार्स कार्डोम, कार्डोम का डेट टाइप है, डेट टाइप को इस तरह से बना रहे हैं। बेसिकली जो एक्सपेक्टेड है और एक्चुअल है दोनों के data types भी सेम होने चाहिए, तभी वो आ, मतलब कहते हैं ना कि डेटा टाइप सेम नहीं है तो कंपैरिजन नहीं होगा, तो डेटा टाइप भी सेम करने पड़ेंगे। तो वही हम यहाँ पे ट्राई कर रहे थे। तो अभी कार्डोम जो है वो डेट टाइप का है और डेट इंस्टेंस देने के बाद डेट इंस्टेंस देने के बाद हम उसको पार्स में पार्स कर रहे हैं। देखते हैं ट्यूटोरियल में ये कैसे कर रहे हैं। ट्यूटोरियल में भी ओके, यहाँ पे इनने सेट किया है डेट को और उसके बाद नीचे फॉर्मेट में इन्होंने भी उसी तरह से उसको पास किया है, ठीक है। मैपिंग्स भी प्रॉपर ही दिख रही है, जैसे ट्यूटोरियल में सजेस्टेड है वैसी ही मैपिंग्स हमने यहाँ पे दी है। और चलिए कार्डोम नहीं, अभी भी सेम प्रॉब्लम हमको अभी भी आ रहा है। हम ओके, हम जो नीचे जो डेट हम दे रहे थे उसको भी यहाँ पे पास करके देखते हैं तो हमको नहीं, उससे भी कुछ नहीं हुआ, उल्टा हमें इलीगल आर्ग्यूमेंट एक्सेप्शन आने लगा डेट के लिए। तो इस तरह से तो हम नहीं दे सकते, तो लेकिन हमको कंसिडर सिस्टम डेट को ही कंसिडर करना है, तो आ, उसी को हम रिजॉल्व करके देखेंगे। तो यहाँ पे हमने डेट ही दिया और नीचे असर्शन असर्शन भी जैसा वहाँ दिया है सोर्स और डेस्टिनेशन का, वही हमने दिया हुआ है। एक बार हम ट्राई करते हैं। मैं कोशिश ये करता हूँ कि थोड़ा सा ट्वीक करते हैं। ट्वीक ये किया है कि destination dot get launch date दिया है यहाँ पे मैंने और सोर्स डॉट लॉन्च डेट को हम कंपेयर करेंगे। बेसिकली दोनों मतलब होना यही चाहिए कि एक्सपेक्टेड और एक्चुअल सेम होने चाहिए तो वही हम यहाँ पे ट्राई कर रहे हैं। और पार्सिंग में हमने स्ट्रिंग टाइप का जो था उसको पार्स किया है। स्ट्रिंग टाइप की डेट को पार्स करके और उसको अभी कंपेयर कर रहे हैं। तो ये हो गया है हमारा, यही इशू था कि असर्शंस प्रॉपर नहीं थी तो वो अभी प्रॉपर कर ली। अभी हम करने जा रहे हैं, अभी जो सेक्शन है इसमें हम डिफ़ॉल्ट एक्सप्रेशंस को कैसे सेट कर सकते हैं वो हम यहाँ पे सेट करने वाले हैं। और एक ही फील्ड को हम रखेंगे जो जो ऑटोमेटिक फील्ड है हमारा कार, हमारे दोनों कार ऑब्जेक्ट्स में। इसमें हम हमारी रिक्वायरमेंट है कि अगर कोई नहीं कहता है, कोई स्पेसिफिकली सेट नहीं करता है कार को ऑटोमेटिक फील्ड को, तो हम कंसिडर करेंगे कि वो वो कार जो है वो मैनुअल ही है, यानी कि वो फॉल्स ऑटोमेटिक फील्ड जो है वहाँ पे हम सेट कर देंगे फॉल्स को, क्योंकि वो बुलियन टाइप का है, ठीक है। तो वही हम यहाँ करने जा रहे हैं, जैसा कि इसमें बताया है ट्यूटोरियल में। डिफ़ॉल्ट expression करके एक फील्ड रहता है, एनोटेशन फील्ड रहता है Mapping एनोटेशन के अंदर, तो वही हम यहाँ पे ऐड करने जा रहे हैं। डिफ़ॉल्ट expression के अंदर हम उसको बोलेंगे कि भैया अगर नल आ रहा है या एम्प्टी वैल्यू आ रही है तो उसकी जगह आप फॉल्स सेट कर दो इस ऑब्जेक्ट, कार ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे करने जा रहे हैं और इसको हम इस तरह से देंगे, जावा मतलब स्ट्रिंग की फॉर्म में देना है। तो देखते हैं कि ये कैसे उसको एक्सेप्ट करता है। तो अभी हम उसको इस तरह से फॉल्स करके फॉल्स को यहाँ पास कर देंगे। अच्छा, ये स्ट्रिंग की फॉर्म में लेगा तो इसको कोट्स, डबल कोट्स के अंदर पास करके भी देख लेते हैं। आ, इस तरह से भी करके देख लेते हैं, या फिर क्योंकि सिंपल एक फॉल्स ही सेट करना है तो उसको इस तरह से स्ट्रिंग की फॉर्म में सेट करके देखते हैं। क्या आ, आपको क्या लगता है ये एक्सेप्ट करेगा इस तरह से?
चलिए ट्राई करके देखते हैं। तो अभी हम अपने टेस्ट केस को इसके बाद हम M V N clean install करेंगे, क्योंकि हमने Mapstruct का जो इंटरफेस है उसमें कोड चेंजेस किए हैं। तो जब भी हम Mapstruct में चेंज करेंगे या हम DTO में चेंज करेंगे या DOM में चेंज करेंगे तो हमको क्लीन इंस्टॉल रन करना पड़ेगा, ठीक है। क्लीन इंस्टॉल रन करने पे क्या होता है, सबसे पहले वही सीक्वेंस है जो अभी अपने हमने एनोटेशन प्रोसेसर्स की जो सीक्वेंस देखी थी ना, वही यहाँ पे भी होगी। सबसे पहले लॉम्बॉक होगा, लॉम्बॉक के बाद लॉम्बॉक की Mapstruct कोड से बाइंडिंग होगी और बाइंडिंग के बाद फाइनली हमारा क्लास Generate होगा, इम्प्लीमेंटेशन क्लास Generate होगा मैपर का, ठीक है। तो अभी हम असर्शंस देख रहे हैं। असर्शन में हम क्या कर सकते हैं, असर्शन में हम डॉम डॉट गेट ऑटोमेटिक और D T O dot get automatic दोनों को इस तरह से या तो कंपेयर भी कर सकते हैं, बट आई थिंक बेटर वही है क्योंकि हमको पता है कि वो वैल्यू फॉल्स ही आने वाली है, तो हम उसको एसर्ट फॉल्स चेक करा सकते हैं। वो ज़्यादा बेटर अप्रोच है क्योंकि हमको पता है कि एक्सपेक्टेड जो है वो फॉल्स ही होगा जब अपना सेट ऑटोमेटिक फील्ड जो है वो नल है तो, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे दोनों केस टेस्ट केसेस में कर लेते हैं, एसर्ट फॉल्स सेट चेक करवा लेते हैं। अभी हमने अपने टेस्ट केसेस रन किए हैं, नहीं सॉरी अभी हमने M V N clean install run किया है, तो वही आ, हो रहा है अभी। और टेस्ट केसेस तो हमारे फेल हुए ही थे पहले भी। ओके, ये कह रहा है कि अभी ये बिल्ड भी फेल हुआ है। क्यों फेल हुआ है? क्योंकि ओके आई थिंक हम लोग इस तरह से, मैंने जो क्वेश्चन किया था ना कि हम लोग इस तरह से सीधे फॉल्स करके यहाँ पे स्ट्रिंग पास कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो Mapstruct लिब क्या है, Mapstruct लाइब्रेरी जो है वो यहाँ पे एक expression एक्सपेक्ट करता है। expression बोले तो जहाँ पे हमारा जैसे कि टू स्ट्रिंग सेट करना है या किसी भी तरह का expression, ठीक है, जहाँ पे कोई कांस्टेंट वैल्यू है। तो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बुलियन कांस्टेंट है फॉल्स, वो हम इस तरह से देंगे जावा और उसके ब्रैकेट में क्या कांस्टेंट हमको सेट करना है वो इस तरह से हम इसी तरह से हमको देना पड़ेगा डिफ़ॉल्ट expression. तो Mapstruct उसको पर्टिकुलर वे में Generate कर पाएगा कोड को, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे दिखा रहे हैं और सेम चीज़ यहाँ ट्यूटोरियल में भी दी हुई है, ठीक है। तो ये हुआ और अभी हम टेस्ट केसेस देखेंगे वापस से।
कन्वर्टर टेस्ट जो था उस पर जाएंगे। कन्वर्टर टेस्ट नहीं है, ओके, तो ये रहा, फिर से खोलते हैं कन्वर्टर टेस्ट को और टॉप में जाके पूरी क्लास के सारे टेस्ट केसेस को फिर से रन करते हैं। ठीक है, ये हमारा सारे टेस्ट केसेस हम रन करने जा रहे हैं और shortcuts मैं यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए आपको लग रहा होगा कि कहीं पे कुछ क्लिक वगैरह होते हुए दिख नहीं रहा है, बट <laughs> मैं सारे shortcuts यूज़ कर रहा हूँ। और नीचे आप देख पा रहे हैं स्क्रीन कास्ट यूज़ किया है मैंने, तो सारे shortcuts एज एंड when मैं शॉर्टकट यूज़ करता हूँ तो उसका नीचे हाईलाइटेड शॉर्टकट क्या हुआ है वो भी शो कर देता है। तो अभी हमारा एक टेस्ट केस फेल हुआ है, असर्शन ओके। पहले हमने जब कॉपी मारा था दूसरे असर्शन से तो उसको हमने रिमूव नहीं किया, असर्ट इक्वल्स को, उसको रिमूव करके ये वाला असर्शन हमको रिमूव करना पड़ेगा क्योंकि नीचे हम असर्ट फॉल्स उसको ऑलरेडी चेक कर रहे हैं। ठीक है, हम्म, अभी फिर से इसको रन करते हैं। वैसे क्लीन इंस्टॉल की ज़रूरत यहाँ पे नहीं थी, हमारा टेस्ट केस भी हमने देख लिया रन करके, वो भी रन हो रहा है। सिंगल टेस्ट केस रन किया था, अभी दोनों पूरी क्लास के ऊपर जो दोनों टेस्ट केसेस है उनको भी रन कर लेते हैं। और ये हमारा जनरेटेड क्लास है, इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से हम इसने if else condition लगा के उसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करी है और डिफ़ॉल्ट जो हमने कहा था वो इस तरह से इसने यहाँ पे सेट सेटर के अंदर पास कर दिया है। ठीक है, ये दोनों ही मैपर्स में हम इसने प्रॉपरली उनको मैपर के जो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड्स थे उसमें उसने प्रॉपरली वैल्यू कोड जनरेट करके इंसर्ट कर दिया। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा दो कॉन्सेप्ट्स और हैं और ट्यूटोरियल के अंदर डिफाइन किए हुए हैं। वो कॉन्सेप्ट या वो जो फीचर्स हैं वो ये हैं कि हम या तो इंटरफेस डिफाइन करेंगे मैपर का एट मैपर करके, या फिर हम उसको एब्स्ट्रैक्ट क्लास भी डिफाइन कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट क्लास डिफाइन करने का कब ज़रूरत पड़ती है, जहाँ पे आ, हमको हमारा जो हमारे जो मेथड्स हैं या जो जनरेटेड कोड होगा उसको अगर हम अपने किसी फंक्शन में किसी फ्लो में हमको यूज़ करना है तो वो कैसे करेंगे, तो वो हम एब्स्ट्रैक्ट क्लास के थ्रू कर सकते हैं। ठीक है, तो वही एग्जांपल वहाँ ट्यूटोरियल में दिया हुआ है, तो आप उसको वहाँ से गो थ्रू कर सकते हैं। ईजी है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा आपको उसमें भी। और दूसरा जो एग्जांपल है या दूसरा जो फीचर है वो ये फीचर नंबर टेन है, जहाँ पे हम बिफोर आफ्टर एनोटेशंस होती है।
जो कि Mapstruct प्रोसेस के बिफोर या आफ्टर में एग्जीक्यूट किया जा सकता है। तो वो वो भी हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, उसको कैसे करना है वो यहाँ पे इनने एक बेसिक एग्जांपल भी दिया हुआ है। इनके एग्जांपल में इनने बायोफ्यूल कार क्लासेस लिए जो बायोफ्यूल और you know electric fuel इस तरह से है, और फिर उनको उन उनको फिर इनम का यूज़ करके इन लोगों ने उसको प्रॉपरली Mapping किया है। तो वही सब ये Mapping भी एब्स्ट्रैक्ट क्लास के थ्रू किया हुआ है, तो ये भी आप फॉलो कर सकते हैं। वैसे इसकी आ, इसकी इन एग्जांपल्स की या इन फीचर्स की मोस्ट ऑफ द टाइम ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जितना काम हमने कवर किया उसमें ऑलमोस्ट जो 80% टाइम वो सब से काम हो जाता है। तो इसी के साथ हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और आ, हमें आ, हाँ हमारा टारगेट है हंड्रेड के सब्स, तो आशा है आप उसमें हमारी पूरी मदद करेंगे, वहाँ तक पहुँचने में पूरी सहायता करेंगे। और आ, हमें लाइक करें, फीडबैक दें आप कमेंट बॉक्स में, लाइक करें, शेयर करें, अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक हमारे काम को पहुंचाएं। और आशा है आप हमारे साथ बने रहेंगे। बेल आइकन अवश्य दबाएं, क्योंकि बेल आइकन बेल आइकन दबाने के बाद ऑल का जो नोटिफिकेशन आता है ना, ऑल आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, और ऑल सेलेक्ट करने पे आप सारी हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।